Hello friends, welcome to civil services DREAM. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जनरल स्टडी के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर। तो आइए इसी के साथ आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, बांदीपुर प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? ऑप्शंस हैं A Karnataka, B Rajasthan, C Madhya Pradesh या डी असम। जी, इसका राइट आंसर है A Karnataka. Bandipur project tiger reserve Karnataka में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोंकण रेलवे परियोजना किन किन राज्यों से होकर गुजरती है? A Kerala, Gujarat, Punjab, B Punjab, Haryana, Jammu and Kashmir, C Karnataka, Tamil Nadu, Goa, D Maharashtra, Goa, Karnataka. जी, इसका राइट आंसर है डी महाराष्ट्र, गोवा तथा कर्नाटक। कोंकण रेलवे परियोजना महाराष्ट्र, गोवा तथा कर्नाटक से होकर गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष थे? A Bal Gangadhar Tilak, B Lala Lajpat Rai, C Lala Hardayal या डी बिपिन चंद्र पाल। जी, इसका राइट आंसर है बी लाला लाजपत राय। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। ए एसी बोस कांग्रेस के उग्र दल के अध्यक्ष, बी जवाहरलाल नेहरू लाल कुर्ती आंदोलन, सी खान अब्दुल गफ्फार खान बारदोली आंदोलन, डी सरदार वल्लभ भाई पटेल कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज प्रस्ताव। इसके ऑप्शन आप लोग देख लीजिए। इसमें थोड़ा सा मिसप्रिंट है, बी ऑप्शन में यहाँ पे टू होगा, यहाँ पे थ्री, सी टू और डी थ्री होगा। जी, इसका राइट आंसर है बी। इसको इस तरीके से देख ले, A one A C Bose Congress के उग्र दल के अध्यक्ष, बी का फोर्थ जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज प्रस्ताव, सी का टू होगा खान अब्दुल गफ्फार खान लाल कुर्ती आंदोलन से संबंधित थे, और डी का थर्ड सरदार वल्लभ भाई पटेल बारदोली आंदोलन। इसको आप लोग देख लीजिए एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। सूची एक में है अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के और सूची दो में है नेतृत्वकर्ता का नाम। तो इसको देख लेते हैं। A Kanpur Begum Hazrat Mahal, B Lucknow Nana Sahib, C Jagdishpur Liaquat Ali, D Allahabad Kunwar Singh. इसके ऑप्शंस हैं। जी, इसका राइट आंसर है सी।
सी। इसको इस तरीके से देख लेते हैं। ए टू कानपुर का नाना साहब, बी वन लखनऊ बेगम हजरत महल, सी जगदीशपुर का है फोर्थ कुंवर सिंह जगदीशपुर, कुंवर सिंह ने नेतृत्व किया था, और डी थर्ड इलाहाबाद में लियाकत अली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी दल को राष्ट्रीय दल के रूप में स्वीकार करने की शर्त क्या है? ए उसे चार या अधिक राज्यों में न्यूनतम दस प्रतिशत मत प्राप्त हों, बी उसे चार या अधिक राज्यों में मान्य मतों में से छः परसेंट या अधिक प्राप्त हों, सी उसे दो राज्यों में पंद्रह प्रतिशत से अधिक मत मिले हों, डी उसे एक राज्य में पच्चीस प्रतिशत से अधिक मत मिले हों। जी इसमें से राइट आंसर देखिए कौन सा है। जी इसका राइट आंसर है बी, उसे चार या अधिक राज्यों में, चार से अधिक राज्यों में, चार या चार से अधिक राज्यों में मान्य मतों में से छः परसेंट या उससे अधिक प्राप्त हुए हों। नेक्स्ट क्वेश्चन, संक्षेपण यूएनडीपी का पूरा नाम, मतलब यूएनडीपी का पूरा नाम क्या है? A United Nations Development Programme, B United Nations Democratic Press, C Union of North Developing Province या D Arab Nation Drilling Petroleum. जी इसका राइट आंसर है A United Nation Development Programme. Next question, Bharat का कौन सा राज्य शक्कर का कटोरा कहा जाता है? A Himachal Pradesh, B Uttar Pradesh, C Haryana या डी मध्य प्रदेश। जी इसका राइट आंसर है बी उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश को भारत का शक्कर का कटोरा कहा जाता है, चीनी का कटोरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जलाशय गोविंद सागर किस नदी पर स्थित है? A Sutlej, B Narmada, C Son या डी महानदी। जी इसका राइट आंसर है ए सतलज। जलाशय गोविंद सागर सतलज नदी पर स्थित है। Next question and last question, निम्नलिखित में से भारत में निम्नलिखित में से कौन सा एक्ट वर्ष उन्नीस सौ पचानवे पचानवे में कार्यान्वित हुआ? A the Environment Protection Act, B the Forest Conservation Act, C the National Environment Tribunal Act या D Wild Life Protection Act.
जी, इसका राइट आंसर है C, the National Environment Tribunal Act. ये यह एक्ट उन्नीस सौ पचानवे में कार्यान्वित हुआ था। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं और साथ ही साथ अपना स्कोर भी शेयर करें। धन्यवाद।